गुद मॉर्निक एवरिवन बच्चों पीछले वीडियो में हम लोगों ने संबेगात्मक विकास की विश्तृत जानकारी प्राप्त की आईए आज हम लोग नए टॉपिक के साथ नई चीजों को जाने आज हम लोग सामाजिक विकास इसके बारे में कुछ जानकारी प्राप्त करते हैं सामाजिक विकास जिसमें 0 से 3 वर्ष के सिसु का सामाजिक विकास किस प्रकार से होता है इसकी जानकारी हम लोग प्राप्त करते हैं क्या है मनुष्य से एक सामाजिक प्रानी है वह हमेशा इस प्रकार का बेवार अपनाता है जिससे वह अपने आपको समाज के साथ जोड सके उसके जीवन की संतुस्टी वह सफलता इस बात पर निर्भर करती है कि वह समाज के साथ कितना सामाज़स से अस्थापित कर सकता है जन्म के बाद जैसे इसे सिसु वरता है वातावरन के प्रति सजग होता है वह समाज़िकता के गुनों का विकास करने लगता है क्या है चिसु जो है मनुष्य जो एक समाजिक प्रानी है ये तो हम लोग जानते ही वो अकेले कभी भी नहीं रह सकता है और जब आकाश सिसु जैसे सते बढ़ता ह When I am बाड जैसे उसका विकास होता है वह वह वाता बरण से अपने आपको अपने आप में समायोजित होता जाता है, और हम लोग देखते हैं कि समाजित विकास किसे कहते हैं, अपने बेवहार को समाज के अपेक्छाओं के अनुरूप ढालने को ही समाजिक विकास कहते हैं, और फिर हैं, जन के समय सिसूना तो समाजिक होता है और नहीं असमाजिक, बलकि वह समाज के प्रति उदासीन होता है, किसी तरह की कोई फिलिंग उसके अंदर नहीं होती है, वो नए वातावरन में आता है, किसी चीज से उसका कोई समायोजन उस समय नहीं हो पाता है, सबी ची सात्व समाजिक गुनों से सुसोभित होता जाता है जैसे इसे सिसु की उम्र बढ़ती है वो समाजिक गुनों को धीरे धीरे अपनाने लगता है तो इसमें हम लोग देखते हैं कुछ विद्वानों की अनुसार समाजिक विकास की परिभासा है जैसे चाइल्ड इनकी अनुसा समाजिक विकास को परिभासित करते हुए बताया कि समाजिक विकास वो प्रक्रिया है जिसके द्वारा ब्यक्ति में उसके समुह मानक के अनुसार वास्त्युक ब्यवहार का विकास होता है और सेकंड विद्वान हरलोक के अनुसार जिन्होंने 1978 में समाजिक विकास को परिभासित करते हुए कहा कि समाजिक विकास का अर्थ उस योग्यता को अर्जित करना है जिसके द्वारा समाजिक प्रत्यासाओं के अनुसार ब्यवहार किया जा सके तो इन विद्वानों ने समाजिक विकास को बहुत ही अच्छे ढंग से परिभासित किया और हम लोग इसमें ये जाने कि अपने ब्यवहार को समाज के अनुरूप धालने को ही समाजिक विकास कहा जा सकता है फिर हम लोग देखते हैं समाजिक विकास की अवस्थाएं समाजिक विकास की विविन अवस्थाएं हैं अर्थात सिसू के विकास में जो आयू है वो किस आयू में किस अवस्था में सिसू में कौन सी चीजे विक्सित होती है इसके बारे में हम लोग जानते हैं जैसे दो से तीन माह का सिसु दो से तीन माह का सिसु इनका समाजी क्रिकास कैसे होता है क्या-क्या ये कर सकते हैं इस सब्दी में तो तीन महिने का सिसु माह की मुस्कुराहत का प्रत्य उत्तर मुस्कुरा कर देने लगता है कोई भी बड़ा बच्चा सभाविक रूप से नन्य सिसु को देखकर मुस्कुराता है तो सिसु मुस्कुराहट में उसका उत्तर देता है अगर सिसु से बड़ा कोई बच्चा वहाँ सामने सिसु के सामने खेलता है बच्चों के साथ, तो उसको भी वो मुस्कुरा कर अपना उत्तर देता है, यहीं से उसका सामाजी क्विकास प्रारंब हो जाता है, जब सिस्यू से कोई बात करता है तो एक टक से उसके चेहरे की ओर देखता रहता है, जिससे बात करने वाले और सिसू के बीच एक संबंध स् छोटे बच्चों से अगर बात कीज़े तो वो बहुत ध्यान से एक टक से देखना देखता है लगता है जैसे कि वो सभी बातों को समझ रहा है तो यहां से सिसु में समाजिक विकास आरंब हो जाता है मा दूद पिलाते समय नहलाते समय सुलाते समय सिसु की ओर प्रेम से देखती है वह सिसु भी मा की ओर चेहरा कर उसे देखता है इसी से मा और बालक में समाजिक वह समभी आत्मक विकास बनता है तथा वह मा के सपर्स तथा मा को पहचानने लगता है क्योंकि एक बच्चे में सबसे ज़्यादा समय उसके मा का व्यतित होता है और मा के साथ सिसु का जो संबंध है वो क्या हो जाता है बहुत ममत्वाला ममता पुर्वक संबंध होता है जिससे सिसु जो है वो मा को पहचानने लगता है बहुत अच्छे से पहचानता है, फिर है चार से छे माह में, चार से छे माह का सिसू का समाजी प्विकास के अंतरगत कौन-कौन सी प्रक्रियाय होती है, जैसे प्राय देखा गया है कि बड़े व्यक्ति सिसू से बात करते समय, चेहरे की अभिव्यक्तियों को बढ़ा चड़ कर दिखाते हैं, एक छोटे से बच्चे से कोई बात करता है, तो देखिए, चेहरे खुद बखुद बच्चों के बेवहार जैसा हो जाता है, उसी के अनुसार बड़े व्यक्ति बच्चों से बाते करते हैं, आवाज बच्चों को भली लगने वाली बना लेते हैं, जिसको देख और सुन कर 4-6 मा का सिसु अपनी प्रतिक्रियाएं देता है, वह किलकारी भरता है, आवाजे निकालता है, वह हाथ पर हिला कर प्रसन्यता भी प्रकट करता है, बहुत जादा खुस होता है, इस प्रकार सिसु बिविन प्रकार के समाजिक ब्यवहार सीखने लगता है, क्या है, जैसे जैसे सिसु बड़ा होने लगता है, अगर वच्चे से कोई बात करता है, तो बहुत ध्यान से वह सुनता है, देखता है, और क्या है, वह अपने समाजिक ब्यवहार को अपनाने की कोशिस भी करता है, और क्या है क्रोधित बैक्ति की मुद्रा अमुख मुद्रा देख कर थो अंजान बैक्ति को देख कर वह रोने भी लगता है कभी-कभी ऐसा होता है कि अगर घर में इसी तरह का माहौल है या कोई बैक्ति उसे डार देता है जोर से बोल देता है तो बच्चे डर से रोने लगत केंडी करता है किया बच्चे नहीं चाहते कि कोई व्यक्ति अगर है तो हमारी ध्यान नहीं दे रहा है तो अगर कोई उसके युपर ध्यान नहीं देता है तो अपनी और ध्यान आकरिशित करने के लिए वह तरह तरह की क्रियाएं करने लगत junior जैसे परिचीत को देखकर गोद में जाने के लिए हाथ आगे बढ़ा देना किलकारी मार कर हसना, ताली बजाना, खिलोनों से खेलना वो अपने हमूर उम्र बच्चों के प्रती जिग्यासा भी दिखाता है फिर वारता लाप भी करता है साथ से दस माह का बच्चा है, वो इन सब क्रियाओं को करना आरम कर देता है फिर 11 से 12 माह, ये सभी अवस्थाएं हैं, सिसु के समाजिक विकास की 11 से 12 माह में, बच्चा दूसरे बच्चों के साथ खेलना चाहता है अन्य बच्चों के खिलोने चीनने का भी प्रयास करता है संकेत पर कुछ आदेश भी समझने लगता है जैसे ना कहने पर कुछ देर के लिए वो उस क्रिया को, उस काम को वो नहीं करता है चल कर दूसरों के पास जाने की कोशिस भी करता है फिर 12 से 15 माह में बच्चा घर से बाहर आसपरोसमर में चल कर जाने लगता है अब अपने दोस्त भी बना लेते हैं चोटे-चोटे और घर से निकलकर अगल बगल आसपरोस में जाते यहां बच्चे ख़ड़े होकर खेल रहे बच्चों को देखते हैं क्या होता है घर के आसपास बच्चे जब खेलते हैं क्रिकेट खेलते हैं बॉल खेलते हैं या फिर अनिक खेलों को तो छोटा सीशु जो है एक डिर साल का वह वहां जाकर चुप-चाप से खड़ा होकर वह खेलों का आनंद लेता है अकेला पुन उसे अच्छा नहीं लगता है तोटली भासा में बाते भी करने लगता है थोड़ी थोड़ी बाते भी वह करना आरम कर देता है सौच पर काफी हद तक नेंतरन कर लेता है फिर 15-24 मा दूसरे बच्चों के साथ खिलोने लेंदेन करने लगता है अब क्या है जब वह आसपरोस में जाने लगता है तो उसके दोस्ती भी बन जाते हैं अब क्या है जब बच्चे घर आते हैं तो अपने खिलोनों के साथ करता है जबरदस्ति में अगर कोई कोशिस करता है तो फिर वो लड़ाई करने लगता है या उसे मारपीट उससे करना शुरू कर देता है दूसरे बच्चे के प्रती जिग्यासा सहानुग्भूति वह मेल की भावना भी प्रदर्शित करता है और अपरी चीतों से ड़ता है अ पहले से अधीक समाजिक दिखाई देने लगते वह अपने माता पिताया परिवार समाजिक विकास का नकल भी करने लगता है ब़रो को नमस्ते क्रता बाला करने लगता है इस वर्स हे बालक स्वयंग भोजन, खाना भी आरंब कर देता है कपड़े पहलने में भी मा की साहयरता करता है पहले चोटे में भाग दोर मा को बहुत करना पड़ता था लेकिन अब Suppose की से कपड़े पहलने की कोषिस भी करते हैं या माऔ को जादा परेसान नहीं करते हैं। कि इसी आयू में इर्षिया, अकल, अस्परधा का भाव भी उत्पन हो जाता है, ये सब क्या है? इर्षिया, अकल, अस्परधा ये सब एक तरह का संवेग है, तो बच्चे में 2-3 जसाल के उम्र में ये सब उत्पन हो जाता है बालक अभी स्कूल भी जाने लगता है जिससे वो अपनी आयो के बच्चों के मद्य रहना भी सीख जाता है इससे में बालक के खेल कुद के समूव बन जाते हैं और ऐसे समूव में लिंग भेद नहीं होता है सभी बच्चे मिलकर आपस में खेलते हैं ऐसे बच्चों में लड़के लड़कियों का कोई भेद भाव नहीं होता है सभी बच्चे हैं एक समान और एक साथ खेलते भी है इस सवस्था में क्या है स्वतंत्रता की भावना भी प्रबल हो जाती है उसमें निसेधात्मक प्रिवर्टी पाई जाती है निसेधात्मक का मतलब क्या हो गया नाकरात्मक है ना इस जिसके कार्ण क्या होता है बच्चा बहुत ज्यादा जिर्दी हो जाता है किसी बात को कहने से ना कहना नहीं मानना यह सब चीज़ें आ जाती है चार साल का बालक बरो की आग्या कुछ-कुछ मानने लगता है ताकि वह प्रसंसा अनुमोधन तथा मानने ताक प्राप्त कर सके कुछ बच्चे काफी समझदार होते हैं वो चाहते हैं कि बड़े के द्वारा वो प्रसंसा के पात्र बने तो ऐसे बच्चे बातों को मानना समझना यह सब करने लगते हैं तो यह तो थी समाजिक विकास में बिभीन आयू के बच्चों की अवस्था थी तो अगले चप्टर में हम लोग अगले टॉपिक में यह अगले वीडियो में हम लोग बालकों के संबेवों की विशेस्ता हैं इन पर विश्त्रित जानकारी प्राप्त करेंगे आज के लिए इतना ही बहुत भवत धन्यवाद आप सबों को